Hello friends, railway group D में प्रीवियस ईयर में जितने भी रीजनिंग के प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों को लगातार हम कर रहे हैं और आज हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए रीजनिंग पार्ट टू। इसमें भी हम चर्चा करेंगे बे प्रश्न जो रेलवे ने एक ही आधार से कई बार पूछे हैं। आसान से शुरू करेंगे और हार्ड तक जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने इंटरटेनिंग सेशन को, रीजनिंग के सेशन को। अपना पहला सवाल कह रहा है कि कोई एक विकल्प कह रहा है कि बताइए इसमें क्या सही है। तो देखो इसको पकड़ने का तरीका क्या होता है, रीजनिंग का तरीका क्या है। देखो इसमें साफ साफ पता चल रहा है, ये तो एक आसान क्वेश्चन है कि जी के बाद एच आ जा रहा है, आई के बाद जे आ जा रहा है, के के बाद एल आ जा रहा है और एम के बाद एन आ जा रहा है, मतलब एक आगे बढ़ना है। तो निश्चित रूप से इसके आगे बढ़ेंगे तो पी के बाद क्यू आ जाएगा, आर के बाद एस आ जाएगा, टी के बाद यू आ जाएगा और भी के बाद क्या आ जाएगा, डब्लू आ जाएगा। तो इसका जो सही जवाब हो गया वो हो गया ऑप्शन वन जो दिया हुआ। ये आसान प्रश्न था, मैंने पहले ही बोला। ये भी एक आसानी प्रश्न है, आइए इसको भी देखते हैं। इसमें बोल रहा है के के बाद एम आ गया, मतलब के एल एम दो का एडिशन हुआ है। एम के बाद पी आ गया, एम के बाद पी का मतलब होता है एन ओ पी, मतलब तीन का एडिशन हुआ है। पी के बाद टी आ गया, P Q R S T, मतलब चार का एडिशन हुआ है। अब इसके बाद हमको पाँच जोड़ना होगा, तो P Q R S T तो हो गया। टी में जब पाँच जोड़ेंगे तो क्या होगा देख लेते हैं। जब टी में आप पाँच जोड़ोगे तो टी में पाँच टी आता है बीस नंबर पे, और जब आप इसमें पाँच जोड़ दोगे तो ये हो जाएगा पच्चीस, और पच्चीस पे क्या आता है, वाई आता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है वाई, मतलब कि option C is the right answer. चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा विकल्प नीचे दिए गए संबंध को सर्वोत्तम ढंग से पूर्ण करेगा। ऑप्शन आपको दिख रहा है जो ऑप्शन है। चलिए अब इसको करने की हम कोशिश करते हैं, क्या होगा देखते हैं। बी के बाद सी हो गया, मतलब एक ऐड हुआ है। पी के बाद क्यू मतलब एक ऐड है। सी के बाद डी मतलब एक ऐड है। तो ये भी एक आसान क्वेश्चन है। पी क्यू आर, आर के बाद क्या आएगा तो एस आएगा, आई के बाद जे आएगा और एस के बाद क्या आता है तो टी आता है। मतलब सही जवाब है एस जे टी, जो कि ऑप्शन डी है। और ये सवाल भी पूछा गया है आरआरबी जेई में छब्बीस पाँच दो हज़ार उन्नीस के shift टू में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न है कि इसमें क्या करना है भाई, तो जब इसको आप देखोगे तो ए के बाद के आया है, सी के बाद एम आया है, ई के बाद ओ आया है, जी के बाद क्यू आया है। कौन सा तरीका लगा रहा है? तो बेसिकली मेरे को ये पता चल रहा है कि ए का पोजीशन एक है, के का पोजीशन ग्यारह है, वहीं सी का पोजीशन तीन है और एम का पोजीशन तेरह है, वहीं ई का पोजीशन पाँच है और ओ का पोजीशन पंद्रह है। मतलब इतने से तो क्लियर है कि प्रत्येक में दस दस का एडिशन हो रहा है। अब कुछ नहीं करेंगे हम, इसमें दस दस का एडिशन करते चले जाएंगे। अगर आई के पोजीशन को देखा जाए तो आई नौ नंबर पे आता है और उन्नीस नंबर पे जो भी आएगा वो आपका बिल्कुल सही जवाब होने वाला है। तो उन्नीस पे तो एस आता ही आता है। अब के में जब दस जोड़ोगे तो के कितने नंबर पे आता है, पहले तो आपको ये पता करना होगा। तो के की जो रैंकिंग जो होती है वो ग्यारह नंबर पे होती है और ग्यारह में जब आप दस जोड़ोगे तो अब इक्कीस पे आ जाना है। तो इक्कीस पे कौन आता है, तो इक्कीस पे आपका यू आ जाता है। उसी तरह से एम, एम कितने पे आता है, तो एम जो है वो कितने नंबर पे आता है, तो ध्यान रखना है कि एम जो है वो तेरह पे आता है। तेरह में दस जोड़ेंगे तो तेईस हो जाएगा और तेईस पे कौन सा डिजिट आता है तो निश्चित रूप से डब्लू आता है। और अब यहाँ पर बच गया ओ, ओ, ओ आता है पंद्रह में और पंद्रह में जब दस जोड़ेंगे तो पच्चीस और पच्चीस पे कौन आता है तो वाई। मेरे को ऑप्शन डी मिल चुका है, option D is the right answer. बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न है कि भैया आगे क्या होने वाला है ये भी बताओ। तो देखो एक आसान सा तरीका है कि ए के बाद बी आया, बी के बाद सी आया, सी के बाद डी आया, ठीक है। डब्लू के बाद एक्स आया, एक्स के बाद वाई आया और वाई के बाद भी जेड आया, मतलब एक तरफ से उल्टा एक तरफ से सीधा। तो भैया डी के बाद तो ई हो जाना है और डब्लू से पहले क्या होता है तो डब्लू से पहले भी होता है, यू भी डब्लू, तो भी के बाद डब्लू आता है। तो ये हो गया ई भी अपना सीरीज। और आप देखो ऑप्शन सी ई भी है जो बिल्कुल ही सही सवाल का जवाब है। अगला प्रश्न है कि चौंसठ दो सौ सोलह से संबंधित है, तो बताइए 512 किससे संबंधित है। देखो इस प्रश्न को समझो ऐसे कि चौंसठ दो सौ सोलह से संबंधित है, मतलब चार का जो क्यूब होता है वो दो सौ चौंसठ होता है, जबकि छः का क्यूब जो होता है वो दो सौ सोलह होता है। उसी प्रकार आठ का क्यूब जो है वो 512 होता है। तो आप देख रहे हो दो दो का अंतर लगातार हो रहा है, तो इस बार दस का क्यूब जो भी होगा वही आंसर होगा और दस का क्यूब क्या होता है एक हज़ार होता है, जो है बिल्कुल आपका सटीक और सही जवाब। अगला प्रश्न है कि अगर दांत का संबंध टूथपेस्ट से है, मतलब दांत टूथपेस्ट से अगर साफ होता है तो कि क्या होगा, तो ध्यान रखना है बाल का संबंध शैम्पू से है, क्योंकि बाल किससे साफ होने वाला है तो बाल शैम्पू से साफ होने वाला है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। उससे पहले हम आपको बता दें अनअकैडमी लेकर आया है आप लोगों के गोल्ड ग्रुप डी के एग्जामिनेशन को क्लियर करने के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी। ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी इसलिए है क्योंकि अनअकैडमी आपको दे रहा है भारत के सबसे बेहतरीन शिक्षकों के एक टीम से पढ़ने का मौका अपने बहुत प्रकार के कोर्सेज के लिए। आप अभी इस बैच से जुड़ सकते हैं। करना क्या होगा, आपको करना यह है कि इन बैचों से जुड़ने के लिए आपको करना होगा एक अनअकैडमी का ऐप इंस्टॉल। कैसे होगा ऐप इंस्टॉल, आप चले जाइए हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में, वहां आपको मिल जाएगा अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करने का लिंक। जब अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करें तो आप उसमें जब कोई कोर्स परचेज करते हैं तो हमारा code A S two zero two G two zero two one मैं लिख देता हूँ, A S two zero two one को डालें और जब आप इस कोड को डालते हैं तो आपको मिलता है कोर्स के परचेजिंग पे दस प्रतिशत तक की डिस्काउंट, जो आपको देता है बहुत ही मदद। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न क्या कह रहा है देखते हैं। कह रहा है कि ए जी हो गया, वन एन है, फोर सिक्स है, एन एफ है। तो बोल रहा है कि ऊपर दिए गए में से इसका कोई एक सही श्रृंखला है, कौन ऐसा है जो श्रृंखला में नहीं है। तो चलिए देखते हैं ए जी, तो ए जी देखे तो ए इस पोजीशन पे है, जी इस पोजीशन पे और ए और जी के बीच में टोटल तीन का गैप है, ठीक है। उसी प्रकार वन एन, तो वन मेरे को यहाँ दिखाई दे रहा है और एन यहाँ दिखाई दे रहा है और यहाँ भी आप देखोगे तो तीन का गैप है। उसी प्रकार हम क्या कर रहे हैं, अब हम देख रहे हैं फोर सिक्स, जब फोर सिक्स देखा तो फोर यहाँ पर है, सिक्स यहाँ पर है, यहाँ भी तीन का गैप है। और अंत में हम देख रहे हैं एन एफ, तो एन यहाँ पर है और एफ यहाँ पे, बीच में बहुत बड़ा अंतर है, मतलब एन एफ ऐसा है जो सही तरीके से अरेंज नहीं है, इसलिए option D is the right answer.
बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न है कि यदि बटर दूध से होता है तो तेल किससे होता है? तो देखो तेल जो है वो सीड से निकाला जाता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा बीज, option B is the right answer. अगला प्रश्न है कि एक अरेंजमेंट दिया गया है और जब आप इसको पलट कर लिख देते हो, मतलब बायां को जब आप दायां की तरफ से लिखना चालू कर देते हो तो क्या-क्या चीज़ें कॉमन आकर मिल जाएगी। तो देखो बहुत आसान प्रश्न है, बेसिकली तो कॉपी में ही बनेगा क्योंकि मेरे पास भी उतना स्पेस है नहीं। करना क्या होगा कि ये नाइन लिखा है तो नाइन डॉलर लिखा है, वाई लिखा है, एक्स लिखा है, eight N six O L B U J जो भी लिखा है। अब इसको पलट के ऐसे लिखना है, तो अब यहाँ पे लिखेंगे percentage D F Q one at the rate T Z J U B L O six लिख दिया। अब क्या देखना है कि इसमें से कौन कौन मिल रहा है। ये मिल रहा है जी नहीं मिल रहा है, ये मिल रहा है जी नहीं मिल रहा है, ये मिल रहा है जी नहीं मिल रहा है, ये मिल रहा है जी नहीं मिल रहा है। तो जो जो नहीं मिल रहा है उसको आप काटते चलो। ओवरऑल जब देखोगे तो कुछ ऐसे डिजिट्स होंगे, जैसे ये देखो बी बी मिल जाएगा, ठीक है। तो कुछ ऐसे डिजिट्स होंगे जो एक दूसरे से मिलेंगे और इसका सही जवाब है दो, मतलब पूरे में केवल दो ही ऐसे संख्या है जो ऊपर नीचे हर तरीके से देखा जाए आगे पीछे करके भी तो बहुत सही है। तो दो ही इसका सही ऑप्शन ही, एक बहुत ही आसान तरीका का बनाया क्वेश्चन है जो पूछा जाता है। देखो रेलवे इस तरह के प्रश्न को बहुत ज़्यादा पूछ रहा है, इसलिए मैंने इसको ले लिया है, बहुत बार पूछ रहा है। और सवाल क्या कह रहा है कि जब आप इसे मोड़ देते हैं, एक पारदर्शी पेपर पे जब आप इसे मोड़ देते हैं तो क्या होगा। बेसिकली जब ये एक दूसरे से मुड़ेगा तो ये देखो इस प्रकार से आठ का फॉर्मेशन करता है। तो इसका जो ऑप्शन बी है वो सही जवाब है, इसका सही जवाब हो जाएगा बी जो कि आठ है। अगला प्रश्न एक बहुत ही शानदार प्रश्न है। इस प्रश्न को बनाने के लिए आपके पास अच्छा खासा दिमाग का इस्तेमाल करना पड़ेगा। दिमाग इसलिए कि इसमें किया क्या गया है, इसमें हुआ क्या है कि इसको दो भागों में बांट लिया गया है, इसमें पाँच पाँच की ग्रुपिंग कर दी गई है। और किया क्या गया है कि पाँच वाले को नंबर एक पे भेजा गया है, चार को दो पे, तीन को तीन पे, दो को एक के और एक पे एक को रखा गया है, ठीक है। तो चलिए मैं डायरेक्ट क्वेश्चन ही उठा के आपको बताता हूँ हो क्या रहा है। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि B L I double Z double Z A R D L Y, ठीक है। ये क्वेश्चन है क्या निकलेगा। तो बेसिकली ऊपर तो बता ही दिया है क्या हो रहा है, मैंने भी बता दिया आपको कि पाँच को ले आना है एक पे, तो जब पाँच को आप एक पे लाओगे तो आगे में जेड हो जाएगा। फिर चार को ले आओ दो पे तो फिर जेड हो जाएगा। तीन को तीन पे ही रहने देते हैं, उसके बाद ये आ जाएगा इधर, तो आपका अगर एल है तो एल हो जाएगा, ये बी है तो बी हो जाएगा। फिर क्या करना है कि अंतिम वाले पाँच का फिर वही अरेंजमेंट है, दस जो है इधर आ जाएगा, ये उधर, ये उधर, ये उधर। ओवरऑल देखोगे तो ये अरेंज होकर क्या आने वाला है, ऑप्शन ए आने वाला है, means option A is the right answer. बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न है कि आठ जिस प्रकार से छियानवे से संबंधित है, तो मेरे को पता है आठ गुना बारह छियानवे होता है, मतलब आठ को बारह से गुना करना है। तो सात कैसे संबंधित, तो निश्चित रूप से सात को भी बारह से जब गुना करेंगे तो बारह सत्ते चौरासी होता है, मतलब option D is the right answer.
बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न है वाट के स्थान पे क्या आएगा? तो देखो बाबू क्लियर है कि तीन है, तो जब तीन का पावर पाँच करते हैं तो आता है दो सौ तैंतालीस। तो निश्चित रूप से यहाँ पाँच है तो पाँच का पावर भी पाँच करना पड़ेगा और पाँच का पावर जब पाँच करेंगे तो आंसर आएगा इकतीस पच्चीस, जो ऑप्शन सी में दिया हुआ है और यही है आपके सवाल का सही जवाब। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि इसका कैसा बनेगा भाई, क्या सॉल्यूशन है? तो हुआ क्या है कि सात को पाँच से गुना कर दिया तो पैंतीस, तो निश्चित रूप से यहाँ पे भी कुछ होगा, उसको पाँच से गुना करेंगे तो एक सौ पच्चीस, तो हमने एक सौ पच्चीस को सीधा पाँच से भाग लगा लिया, आंसर आया पच्चीस, मतलब पच्चीस को जब आप पाँच से गुना करोगे तो आएगा एक सौ पच्चीस, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी। मित्रों आगे बढ़ें उससे पहले हम आपको बता दें कि हमारी टीम ने आपके लिए लाया है Brahmastra. ये Brahmastra इसलिए है क्योंकि इसमें हम लोगों ने रेलवे ग्रुप डी के उन सारे प्रश्नों का एक जगह पे सिलेक्शन किया है, कलेक्शन किया है, जो रेलवे ग्रुप डी बार बार पूछता है। और हमारा तो थीम भी है अब की बार रेलवे पार। आप इस पुस्तक को हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाके परचेज कर सकते हैं। ये आप लोगों के लिए रामबाण से कम नहीं है, क्योंकि इस पुस्तक में हम लोगों ने बेसारे चीज़ों का कलेक्शन किया, बेसारे स्टैटिक से लेके साइंस से लेके मैथ से लेके रीजनिंग तक सब चीज़ का कलेक्शन किया है जो आपके है बहुत ही काम का। आप अभी जाके इस पुस्तक को परचेज करें। तब तक के लिए बस इतना ही। आज के सेशन यहीं पे समाप्त होता है। धन्यवाद, thank you.